Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उन छात्रों के लिए जो Bsc nursing या MSc nursing करने वाले हैं। तो दोस्तों, हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं 2020 में यह प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों के लिए जानकारी। तो दोस्तों, Bsc nursing, MSc nursing क्या होता है, Bsc nursing कोर्स में प्रवेश कैसे लें, Bsc nursing में सीटों की संख्या कितनी होती है, इसके लिए क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए और आवेदन कैसे करें। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे Bsc nursing में कौन-कौन से कोर्सेज जो है कंप्लीट कराए जाते हैं, MSc nursing में कराए जाते हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं Bsc nursing की। तो दोस्तों Bsc nursing क्या होता है, ट्वेल्थ से निकलने के बाद जो बायो ग्रुप वाले स्टूडेंट होते हैं तो मेडिकल क्षेत्र में जाने के लिए खास करके गर्ल्स वो अपना करियर बनाने के लिए Bsc nursing का ट्रेनिंग ले सकते हैं। तो ये होता है दोस्तों चार वर्ष का ट्रेनिंग कराया जाता है। उसके बाद गवर्नमेंट की ओर से वैकेंसी जारी किया जाता है, जिसमें से आप जो Bsc nursing कर चुके होते हैं वो आवेदन करके जॉब पा सकते हैं। उसी तरीके से दोस्तों होता है MSc nursing. MSc nursing BSc nursing जो कर चुके होते हैं चार वर्ष, उसके बाद ये होता है दो वर्ष का, ठीक है। तो ये होता है मास्टर डिग्री होता है और ये एक होता है दोस्तों बैचलर डिग्री। बीएससी जो होता है बैचलर डिग्री होता है, एमएससी जो होता है मास्टर डिग्री होता है, ठीक है। तो इसमें भी आप अच्छा परसेंट ला करके अच्छे गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं मेडिकल क्षेत्र में। तो दोस्तों जानकारी आपको समझ आ गया होगा Bsc nursing और MSc nursing होता क्या है। और दोस्तों इसको शिक्षा ट्रेनिंग लेने के लिए, ये ट्रेनिंग लेने के लिए आपके समक्ष आपको निजी विश्वविद्यालय भी मिल सकता है दोस्तों, कॉलेज, और साथ ही साथ प्राइवेट कॉलेज भी मिल सकता है, ठीक है। अगर आपका परसेंटेज अच्छा है तो आपको गवर्नमेंट मिल जाएगा, और जिसकी वजह से आपको कम फीस पर आपको यह प्रशिक्षण मिल जाएगा। अगर आपका चयन प्राइवेट कॉलेज में होता है तो आपको फ़ीस ज़्यादा देना पड़ेगा, लेकिन दोनों की जो है डिग्रियां सेम होती है, ठीक है, चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट, दोनों की मान्यता सेम होती है। बात करते हैं दोस्तों Bsc nursing कोर्स में प्रवेश कैसे लें। दोस्तों एक बात बता दूं कि जो Bsc nursing होता है ये एक प्रकार का क्या है, प्रशिक्षण है, सिर्फ इसमें ट्रेनिंग दिया जाता है ना कि जॉब, ठीक है। Bsc nursing और MSc nursing पूरी तरीके से एक ट्रेनिंग बेस्ड जो है शिक्षा प्रणाली है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं Bsc nursing कोर्स में प्रवेश कैसे लें। तो इसमें प्रवेश कैसे लें दोस्तों, ये जो है पूरी तरीके से संशोधित हो चुका है 2020 के लिए। दोस्तों कोविड नाइन्टीन के चलते 2020 में इसकी प्रवेश प्रक्रिया को पूरी तरीके से बदल दिया गया है। 2019 तक दोस्तों आपने देखा होगा कि व्यापम की ओर से, छत्तीसगढ़ व्यापम की ओर से एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया जाता था और 2020 के लिए भी इसमें फॉर्म अप्लाई किया जा चुका था, लेकिन एग्ज़ाम ना होने की वजह से ये जो है पूरी तरीके से परसेंटेज बेस पर क्या हो जाएगा, ये एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए इसकी योग्यता की बात कर लेते हैं और साथ ही साथ इसके डेट से संबंधित भी हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए इसका नोटिफिकेशन चेक कर लेते हैं, उसमें हम पूरी जानकारी देख लेते हैं।
दोस्तों आप देख रहे हो ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो संचालनालय चिकित्सा शिक्षा की ओर से महानदी भवन की ओर से जो जारी किया गया है। और दोस्तों यह जारी हुआ है 21 आठ 2020 को। यह जो है दोस्तों प्रवेश वर्ष 2020 नर्सिंग पाठ्यक्रम, जिसमें आपका BSc nursing, post basic nursing, MSc nursing के प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। और दोस्तों इसमें ऑनलाइन आवेदन के लिए इसमें कुछ डेटें हैं जो कब से कब तक है। इसका जो ऑनलाइन आवेदन करने की जो प्रारंभिक तिथि है दोस्तों वो 24 अगस्त 2020 से लेकर के आपका 23 सितंबर 2020 तक का इसमें रखा गया है। तो आप जल्द से जल्द दोस्तों, समय है तो जल्द से जल्द आप इसमें आवेदन कर सकते हो, ठीक है। और इसमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए यहाँ पर जो है दोस्तों इसमें लिंक दिया गया है W W dot C G D M E dot C O dot in पर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी योग्यता के बारे में। तो आपको योग्यता क्या-क्या होनी चाहिए। अगर आप BSc nursing करना चाहते हो तो आपको टेन प्लस टू अर्थात आपका बारहवीं पास होना चाहिए। कौन-कौन से सब्जेक्ट में दोस्तों? भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान और अंग्रेजी में। न्यूनतम इसमें अर्हताएँ हैं दोस्तों पच्चीस, पैंतालीस प्रतिशत आपको पास होना ही चाहिए। अगर उससे कम है तो इसमें फॉर्म आप अप्लाई नहीं कर सकते। उसी तरीके से दोस्तों पोस्ट बेसिक BSc nursing है, उसके लिए जनरल जो नर्सिंग है उसमें उत्तीर्ण होना चाहिए और राज्य जो नर्सिंग परिषद है उसमें आपका पंजीयन होना अनिवार्य है, तब आप post basic BSc nursing apply कर सकते हो। उसी तरीके से अगर MSc nursing की बात करें तो MSc nursing में आपका जो है दोस्तों न्यूनतम 55% अंकों के साथ आपका ये BSc nursing आपका कंप्लीट होना चाहिए, तब आप जो है MSc nursing में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ साथ साथ दोस्तों इसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए कुछ इसमें छूट दी गई है 5% की, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों बेसिक बीएससी उपरांत अगर एक वर्ष का अनुभव है या पोस्ट बेसिक या BSc nursing के पूर्व भी है दोस्तों एक वर्ष का अनुभव है तो भी आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और यह जो है पूरी तरीके से इस समय जो है एंट्रेंस एग्जाम के ना हो करके इन्हीं के आधार पर ही क्या होगा, देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है अर्हता जिसके प्राप्तांकों के आधार पर प्रावीण्य सूची बनाई जाएगी। अभी मेरिट बेस पर जो दोस्तों इसमें एडमिशन होगा, जिस वजह से क्या होगा, अगर आपका ट्वेल्थ में परसेंटेज अच्छा है तो आपका उसी के आधार पर ही क्या होगा, इसमें एडमिशन होगा। अगर आप एमएससी कर रहे हो तो बीएससी एम नर्सिंग का परसेंटेज देखा जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इसमें आपको पूरी चीज़ जो है जानकारी मिल चुकी होगी। अगर इसमें बात करें दोस्तों और भी कुछ है जानकारी उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों इसमें नोट दिखाया गया है नीचे में कि जो छत्तीसगढ़ नर्सिंग पाठ्यक्रम प्रवेश नियम 2019 के अवलोकन करने के लिए कहा जा रहा है। साथ ही साथ इसी प्रकार की जो है दोस्तों इस वर्ष वैश्विक महामारी कोरोना के कारण प्रवेश परीक्षा का आयोजन नहीं किया गया है, प्रवेश परीक्षा का आयोजन इस वर्ष नहीं किया गया है तथा उपरोक्त तालिका के अनुसार प्राप्तांकों की वरीयता के आधार पर ही इसमें आवंटन की प्रक्रिया जो है जारी किया जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये कहा जा रहा है कि कृपया अपने सभी दस्तावेजों को स्कैन, कॉपी व अवलोकन करें, उनका स्पष्ट होना अति आवश्यक है। दस्तावेजों के स्पष्टता के अभाव में आपकी प्रावीण्यता जो अथवा श्रेणी में होने वाली हानि होती है तो उसके लिए जिम्मेदार स्वयं जो कैंडिडेट होगा वही होगा, ठीक है। तो आप दोस्तों फॉर्म जब भी अप्लाई करें तो डॉक्यूमेंट क्लियर होना चाहिए, अच्छा से स्कैन किया हुआ ना ज़रूर है, ठीक है। और अगर इसमें क्या है कुछ गलतीवश आपका अगर कुछ और डाटा अगर इधर का उधर हो जाता है, जैसे कि आगे आपका परसेंटेज डाल रहे हो तो उसमें मार्कशीट में अलग है, आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो उसमें अलग है, तो इसमें क्या हो जाएगा धोखाधड़ी में भी आप ऐसा फंस सकते हो। तो इसको चीज़ का आपको ध्यान रखिए, फॉर्म सबमिट करने से पहले एक बार फॉर्म जो भरे हो उसको आप ज़रूर मिला लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा बताया गया ये जानकारी आपके लिए बहुत ही काम कर रहा होगा, सब चीज़ समझ आ चुका होगा। अगर दोस्तों समझ नहीं आया है तो नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो। और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों, इसको डाउनलोड करने के लिए मैं मेरे Telegram group Abhyas online class search कीजिए टेलीग्राम में, और वहाँ से दोस्तों इसका पीडीएफ आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरीके का नॉलेजेबल वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करते रहता हूँ, ठीक है। और नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ज़रूर ऑन कर लें, ताकि कोई भी नया वीडियो लाऊंगा तो नोटिफिकेशन के रूप में आपके पास चला जाएगा। तो वीडियो को शुरू से दोस्तों लास्ट तक देखे हो इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त। Take care, all the best, जय हिंद। काउंसलिंग के लिए उपयोग में आने वाले दस्तावेज।